हेलो फ्रेंट्स स्वाकत है आपका अरिश्मी डिजाइनर चैनल पे आज मैं आप लोग के लिए सुन्दर से स्लिप की डिजाइन लेकर आई हूं इसे बनाने के लिए मैंने नॉर्मल स्लिप जैसे आप कट कर लेना है और इसके बाद उसको पीज से भी इस तरह से कट कर देना है जैसा कि आप इसमें देख रहे हैं इसी तरह से में कट कर लेना है हमें अलग अलग कर लेना है अब हम इसे इस तरह से फोल्ड कर लेंगे जिस साइट समय बीच में कट किया तो उसी साइट समय बीच में फोल्ड करना है दूसरी वाली भी हम इसी तरह से फोल्ड कर लेंग इसे फूल करने के बाद हम इसमें डिजाइन बनाएंगे यह हमारी फूल्ड हो गई चलिए अब हम डिजाइन बनाते हैं उसके लिए सबसे पहले मैंने इस चलवार कप्रा ले लिया है सब्सक्राइब इसमें डिजाइन बना रही हूं को हम उस्तीय से कट ली अ एक बाल और दिखा देते हूं यह तो करना है सिंपर विल्कुल और कट कर लेना है ऐसे बहुत सारे हमें कट कर लेने हैं यह देखिए मैंने कर दिया और फ्रूने आइरन भी कर दिया है अब इन्हें स्लीव पे लगाते हैं अब स्लीव को लेना है इस तरह से और इस तरह से मैं इसको कटिंग को इस तरह से रख कर और इसके उपर दूसरी वाली स्लीव लगाकर स्लाइक मार लेनी है स्लाइक लगा लेंगे देखिए इसी तरह से पूरी स्लीव में हमें डिजाइन बनानी है बस इसी तरह से वन बाई वन बाई वन करके लगाते हुए हम पूरी स्लीव में डिजाइन बना लेंगे और इसके बाद यह जो हमने पहले सिलाई की थी जूपर वाली है पांच नमबर के फिलाई किया था उसे हम खूल भी लेंगे यह देखिए मैंने लगा लिया है उसके बाद आगे का जो है उसे फूल कर लेंगे यह डिजाइन बहुत ही सिंपल और बहुत ही जल्दी बन जाती है और बहुत ही अच्छी लगती है देखने में अगर आप थोड़ा लाइट और डार्क के कॉंबनेशन बनाएंगे तो यह रिजन और भी सुन्दर लगेगा ने पास यही था तो मैंने इस पर बनाया अगर आप थोड़ा लाइट और डार्क के कॉंबनेशन बनाएंगे तो यह बहुत अच्छा लगेगा लेकिन इसमें भी यह डिजाइन बहुत अच्छी लग दिए अगर आपको यह डिजाइन पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो